Xiaomi Mi 11 Lite and Realme की तरफ से Realme Narzo 30 4G। तो दोनों ही डिवाइसेस यहाँ पर रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हुआ है और दोनों ही स्मार्टफोन्स एक तरीके से feature wise and performance wise कहीं ना कहीं लुक वाइज ऑलमोस्ट एक दूसरे को बीट करती है कुछ ना कुछ मोमेंट्स के हिसाब से। तो आज मैं स्पेशली इस दोनों ही डिवाइसेस का Xiaomi Mi 11 Lite and Realme Narzo 30 दोनों ही डिवाइसेस का एक Speed Test टॉपिक कवर करने वाला हूँ और चेक करते हैं कि दोनों में से Mi 11 Lite and Realme Narzo 30 दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन्स ज़्यादा बेटर है स्पीडअप के मामले में। तो स्पीडअप के लिए मैं इन दोनों ही एप्लीकेशंस में, यानी कि दोनों ही स्मार्टफोन्स में मैं एप्लीकेशंस का टेस्ट करूँगा। तो यहाँ पर लेकिन थोड़ा सा दोनों ही डिवाइसेस के फीचर्स के बारे में मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जो Xiaomi की तरफ से Mi 11 Lite है, ये है सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट, जिसका प्राइस है ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़। और Realme की तरफ से है ये है Realme Narzo 30 4G, जिसका प्राइस टैग है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के नियर बाय में, और ये स्मार्टफोन में सिक्स जी बी का रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज है। तो दोनों डिवाइसेस में सिक्स जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज है, लेकिन प्राइस टैग के मामले में ये Mi 11 Lite ज़्यादा है as compare to Realme Narzo 30। Price का डिफरेंस तो होगा ही, because Mi 11 Lite का जो परफॉर्मेंस है as per look wise, design wise और कहीं ना कहीं जो प्रोसेसर इसमें आता है वो ज़्यादा बेटर है as compare to Realme Narzo 30। इसमें Mi 11 Lite में जो प्रोसेसर आता है it's Qualcomm Snapdragon seven thirty two G. तो Realme Narzo 30 में MediaTek का प्रोसेसर आता है Helio G ninety five. अब यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन्स में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के प्रोसेसर है, लेकिन दोनों ही प्रोसेसर अपने अपने लेवल के बेस्ट परफॉर्मेंस वाले प्रोसेसर है। लेकिन ज़्यादा जो रिस्पॉन्सिव होता है वो मेरे हिसाब से शायद ये Mi 11 Lite का ही है। अब लेकिन यहाँ पर जब मैं स्पीड अप टेस्ट करूँगा तो ज़्यादा मुझे पता चलेगा, इस बारे में मैं भी श्योर नहीं हूँ। तो यहाँ पर लेकिन अब बॉडी शेप के हिसाब से अगर मैं कहूँ तो ज़्यादा बेटर Xiaomi की तरफ से जो Mi 11 Lite है ये बॉडी शेप के मामले में ज़्यादा बेटर है as compare to Realme Narzo। जो Mi 11 Lite का जो बॉडी साइज़ है कम्प्लीटली स्लिम डिवाइस है ये, यू कैन सी दैट. और Realme Narzo 30 ये थोड़ा वाइडर दिखता है। और अगर मैं कंपेयर करूँ दोनों को तो जो ज़्यादा क्लासिक लगता है वो Mi 11 Lite ही लगता है, उसके बाद Realme Narzo 30 लगता है। तो पहली बात तो जो Mi 11 Lite का जो बैक कवर है काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी है और साथ ही में काफ़ी ज़्यादा शाइन मारता है, पूरा का पूरा बॉडी शाइन मारता है। अगर आप कहीं पर ऐसा लाइटनिंग कंडीशन में देखते हैं तो पूरा का पूरा जो डिवाइस है वो शाइन मारता है और जो भी इफेक्ट आता है वो पूरे के पूरे डिवाइस पर आता है। बट अगर मैं कंपेयर करूँ Realme Narzo 30 में, तो यहाँ पर आपको एक लाइन दिखता है जिसको बोलते हैं रेसिंग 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 लाइन बोलते हैं। तो इसलिए डिवाइस का जो नाम है ये रेसिंग ब्लू कलर है। इसके अलावा इसका रेसिंग सिल्वर कलर का भी वेरिएंट है, लेकिन जो ज़्यादा क्लासिक लगता है वो रेसिंग ब्लू लाइन ही लगता है। अब कैमरा के डिज़ाइन के बारे में को तो ज़्यादा अट्रैक्टिव तो ये मुझे Mi 11 Lite का लगता है, बट कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि दोनों में से किसका कैमरा का शेप आपको ज़्यादा बेटर लगता है। मोस्ट ऑफ द यूज़र्स का जो रिस्पॉन्स होगा वो Mi 11 Lite के लिए ज़्यादा होगा, because जो शेप मिलता है वो आईफोन की तरह मिलता है। और अगर कोई भी पर्सन अगर देखेगा फर्स्ट इंप्रेशन आपके हाथों में इस डिवाइस को, तो वो यही नोटिस करेगा कि आपने आप हाथों में आईफोन को कैरी किया है। बट Realme Narzo 30 के कंपेयर में कोई ऐसा बोलेगा नहीं, बट येस बोल सकती कि एकदम क्लासिक और शाइनी डिवाइस है। अब दोनों ही स्मार्टफोन्स में जो बैटरीज होती है, तो बैटरी के मामले में एम आई ये जो Realme Narzo 30 है ये ज़्यादा बेटर है। Realme Narzo 30 में फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है, तो Mi 11 Lite में कम बैटरी है, four thousand two hundred fifty M H का बैटरी। दोनों डिवाइसेस ऑलमोस्ट सेम साइज़ में आते हैं डिस्प्ले में, लेकिन जो डिस्प्ले का डिज़ाइन है वो ज़्यादा बेटर Mi 11 Lite का ही है, बिकॉज इसमें एमोलेड डिस्प्ले आता है और इसमें थोड़ा इससे कम रिस्पॉन्सिव वाला डिस्प्ले आता है। अब यहाँ पर मैंने दोनों डिवाइसेस के रिलेटेड कई सारे टॉपिक्स कवर किए, सो आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाके चेक कर सकते हैं। अब देखते हैं कि प्रोसेसर के मामले में कौन सा ज़्यादा बेटर है और कौन किसको ज़्यादा बीट करता है। तो इसके लिए मैं इसमें एक एप्लीकेशन का टेस्ट करूंगा, जिससे कि आपको ज़्यादा क्लेरिफिकेशन हो जाएगा कि कौन सा स्मार्टफोन ज़्यादा बेटर है परफॉर्मेंस वाइज में। तो यहाँ पर मैंने कुछ एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा है। लेफ्ट साइड में है Mi 11 Lite और राइट साइड में है Realme Narzo 30। So let's check करते हैं कौन से डिवाइस में ज़्यादा बेटर क्विकली एप्लीकेशन रिस्पॉन्स करता है। तो Speed Test के लिए ये ज़्यादा ईजी पड़ेगा, जिससे कि एनालाइज करने में ईजी पड़ेगा। So let's start with the first Instagram.
So overally Mi 11 Lite versus Realme Narzo 30 में से जो फास्टर डिवाइस है वो देर इज़ नो डाउट कि Mi 11 Lite ही है, because Mi 11 Lite का जो प्रोसेसर है, जो परफॉर्मेंस टाइप है वो ज़्यादा बेटर है as compare to Realme Narzo 30, because इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर आता है जो कि क्विक रिस्पॉन्सिव है as compare to Realme Narzo के मीडियाटेक के प्रोसेसर जी नाइन्टी फाइव के कंपेयर में। तो ओवरऑली, अ, यहाँ पर परफॉर्मेंस जो ज़्यादा बेटर है वो Mi 11 Lite का ही है as compare to Realme Narzo 30। लेकिन, अ, Mi 11 Lite का जो प्राइस है 22,000 है, अगर आपका 22,000 का बजट नहीं है देन विदाउट एनी डाउट आप सेकेंड डिवाइस Realme Narzo 30 के लिए जा सकते हैं, जिसमें आपको सेम परफॉर्मेंस मिलेगा लेकिन Mi 11 Lite के कंपेयर में कम मिलेगा। ऑब्वियस सी बात है बिकॉज इसका प्राइस टैग भी कम है। तो ये था Mi 11 Lite and Realme Narzo 30 का एक, अ, Speed Test, जिसमें से Mi 11 Lite best performer है as compare to Realme Narzo 30। कुछ भी क्वेश्चन है, कुछ भी डाउट्स है तो आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। I hope you like this information. Thank you.